नमस्कार दोस्तों, Daffodil coaching classes के यूट्यूब चैनल पर मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, हमने राजस्थान अध्ययन की जो हमारा कक्षा कक्षा छः की बुक है वो बुक प्रारंभ की थी। उसमें हम आपको तीन पाठों का अध्ययन करवा चुका हूं। दो पाठों के प्रश्नोत्तर भी डाल दिए गए हैं, तीसरे पाठ के प्रश्नोत्तर नहीं किए हैं। इसका पीछे ये कारण है कि तीसरे और चौथे के दोनों के प्रश्न साथ करवा दूंगा, जिससे आपके जो प्रश्न है ज़्यादा हो जाएंगे। यानी हर पाठ से एक दस प्रश्न बनते हैं, पीछे दो बनाए गए हैं, तो इसमें क्या है आपके प्रश्न थोड़े ज़्यादा बन जाएंगे। ठीक है, तो हम यही सीरीज आगे रखेंगे। जैसे मतलब दो पार्ट करवाने के बाद प्रश्नोत्तर करा देंगे तो ज़्यादा सीरीज हो जाएगा। ठीक है, तो आज हम अध्ययन करेंगे चौथे पार्ट का, राजस्थान में प्राचीन सभ्यता स्थल का। ऊपर वाले वीडियो आपने नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिलेगा, जाकर चेक कर सकते हैं। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। मानव जब स्वयं के बारे में सोचना छोड़कर दूसरों के बारे में सोचना शुरू करता है, तब वह समूह में रहकर कार्य प्रारंभ करता है। यह आप सभी को पता है। इसी से क्या होती है, सभ्यता की शुरुआत होती है। समय के साथ सभ्यताएं विकसित भी होती है, किंतु कुछ समय परिवर्तन के साथ किंतु समय परिवर्तन के साथ कुछ सभ्यताएं नष्ट भी हो जाती है, कुछ नए आकार बना लेती है। राजस्थान में भी ऐसी कई सभ्यता और सांस्कृतिक स्थल मरुस्थल और अरावलियों में नदियों के किनारे मिट्टी में दबे पड़े हैं। राजस्थान में मानव की प्रारंभिक क्रियाकलाप क्या थी, वे कब से प्रारंभ हुए, उसके लिखित साक्ष्य उपलब्ध है नहीं है। जिस काल का लिखित साक्ष्य उपलब्ध नहीं होता उसके बारे में उत्खनन से प्राप्त सामग्री के आधार पर जाना जा सकता है। यानी जिसका लिखित इतिहास उपलब्ध नहीं होना उसके बारे में हम क्या जान सकते हैं, जो उत्खनन से प्राप्त सामग्री है उसी के बारे में जाना जा सकता है। उत्खनन से प्राप्त प्राचीनतम साक्ष्यों में जैसे आवास है, आपके आवास स्थल, लकड़ी है, अनाज है, हड्डी, पत्थरों के अस्त्र शस्त्र, उपकरण आदि प्रमुख होते हैं। क्योंकि प्राप्त जो प्राप्त उपकरणों में पत्थर के उपकरणों की संख्या अत्यधिक है, इसलिए प्रारंभिक युग को प्रस्तर युग कहा जाता है। प्रस्तर युग में मानव अपनी आवश्यकता की पूर्ति के लिए क्या करता था, जानवरों का शिकार करता था अथवा जंगल में जो कंदमूल होते थे उन्हें एकत्र कर अपना पेट भरता था। अतः उसने जो है कुल्हाड़ी, गंडासा, छुरा आदि उपकरण भी बनाए। मानचित्र चार पॉइंट एक में जा, देख कर जानिए कि राजस्थान में प्रस्तर युग की ये उपकरण मुख्यतः बनास, गंभीरी, बेड़च और चंबल नदी की जो घाटी और जो शैलाश्रित यानी गुफाओं में प्राप्त मिले हैं। प्रस्तर युग के बाद ताम्रकांस्य ताम्रकांस्य काल आया, उसके बाद लोहा युग के अवशेष प्राप्त हुए। हम यह पूर्व में पढ़ चुके हैं कि मानव शिकार, पशुपालन और कृषि की ओर अग्रसर हुआ था। यानी पहले शिकार करता था, फिर पशुपालन, फिर खेती की ओर अग्रसर हुआ। पत्थर के स्थान पर उसने धातु के उपकरण बनाना प्रारंभ किए। धातुओं में सर्वप्रथम उसने किसका उपयोग किया, तांबे का। इसलिए राजस्थान में ताम्र सभ्यता का अवशेष है कालीबंगा, गणेश्वर, आहड़ आदि क्षेत्रों से प्राप्त होते हैं।
तो ये आप नक्शा दे सकते हो। इस नक्शे में क्या है, देखिए यहाँ पर अलग अलग सभ्यताएं दिखाई गई है। जैसे मतलब गंगन, जैसे हनुमानगढ़ है तो हनुमानगढ़ में क्या कालीबंगा भी है और पीलीबंगा भी है, रंगमहल भी हनुमानगढ़ में है। बड़ा पोल जो है आपकी गंगानगर में दिखा रखा है। सोंथी सभ्यता, सोंथी सभ्यता कहाँ है? बीकानेर में है। इसके अलावा आप देखोगे झुंझुनू में सुनारी सभ्यता झुंझुनू की है, सीकर की गणेश्वर है, जयपुर की आपकी है बैराट दर जो है भरतपुर की है। उसके अलावा सवाई माधोपुर में आपको टोंक की स्वयं रेंड और नगर, इसके अलावा दिखा रखी है आपको चित्तौड़गढ़ की नगरी, तिलवाड़ा बाड़मेर, भीलवाड़ा से बागोर, गिलुंड और आहड़, ये संबंध है। गिलुंड और आहड़ का संबंध वैसे गिलुंड का संबंध राजसमंद से और आहड़ का संबंध उदयपुर से। ये सारे प्राचीन सभ्यता स्थल है। तो चलिए एक एक पर बात करते हैं जो हमारी किताब में मौजूद दे रखे हैं। देखो सबसे पहले देख रहे हैं कालीबंगा। राजस्थान में दो नदियां हैं, द्वेषवती और सरस्वती नदी घाटी के पुराविद में, यानी उनकी घाटियों में जो पुराविद है अमलानंद घोष, यानी पुरातत्व विभाग के अमलानंद घोष ने करीब दो दर्जन जो है पुरा स्थलों की इन्होंने खोज की थी। कहाँ पर? सरस्वती और द्वेषवती नदी घाटी में, ठीक है, दो दर्जन स्थल के। इसमें हनुमानगढ़ जिले में घग्गर नदी किनारे स्थित कालीबंगा मुख्य है, ठीक है, ये मुख्य है। बाद में डॉक्टर बीबी लाल और बीके थापर के निर्देशन में यहाँ खुदाई हुई, ठीक है। इस खुदाई में सिंधु सरस्वती सभ्यता का जो काल का एक नगर मिला था, यानी एक मकान मिला था, मतलब एक शहर मिला था, जिसके मकानों में ईंटों का प्रयोग किया गया था, यानी इसके जो मकान थे उन्होंने ईंटों का प्रयोग किया गया था। मकान में चार पांच बड़े तथा कुछ छोटे कमरे होते थे, यानी मकान में क्या थे, चार पांच बड़े और कुछ छोटे कमरे भी होते थे। बस्ती के गंदे पानी के निकास के लिए क्या होती थी, लकड़ी व ईंटों की नालियां बनी थी। यहाँ चबूतरे भी मिले जिन पर अग्निकुंड यानी वेदिकाएं भी बनी हुई है, संभवतः धार्मिक कार्यों में प्रयुक्त हो सकती। दूसरे जो दो टीले थे उसके दूसरे उत्खनन में एक दुर्ग के अवशेष मिले। कालीबंगा की नगर योजना सिंधु सभ्यता नगर योजना के समरूप है। इस क्षेत्र में नगर का, नगर की प्राचीर के बाहर जोती हुई यानी कृषि भूमि के साक्ष्य मिले हैं। खुदाई में, में गाय के मुख वाले प्याले मिले हैं, तांबे के बैल मिले हैं, कांस्य का दर्पण, कांस्य का दर्पण मिला है, हाथी दांत का कंघा मिला है, मिट्टी के बर्तन मिले हैं, कांच की मणियां मिली है, खिलौने आदि प्राप्त हुए हैं। कालांतर में नदियों का पानी सूखने और मरुस्थल के बढ़ने से यह समृद्ध बस्ती उजड़ गई। तो ये ये क्या है आपके, क्या है कालीबंगा सभ्यता विशेषता है। तो कुछ विशेषताएं आपको जो याद रखनी है वो एक तो है ये द्रव्य और सरस्वती नदी की घाटी में है, और अमलानंद घोष है, हनुमानगढ़ जिले में है, मतलब खोजकर्ता हनुमानगढ़ घोष है, घग्गर नदी के किनारे स्थित है। बीबीलाल बिक्की थापर ने उत्खनन किया। सिंधु सरस्वती सभ्यता के समान समकालीन है। इसमें मकानों में ईंटों का प्रयोग है। चार पांच बड़े और छोटे कमरे मिले। इसके अलावा पानी निकासी के लिए लकड़ी व ईंटों की नालियाँ, यज्ञ वेदिकाएं, दुर्ग के अवशेष मिले हैं। इसके अंदर आपके नगर की प्राचीन कृषि जोती हुई कृषि भूमि के साक्ष्य, गाय के मुख वाले प्याले, तांबे के बैल, कांस्य के दर्पण, हाथी दांत का कंघा, मिट्टी के बर्तन, कांच की मणियां आदि मिले हैं। उसके बाद देखते हैं आघाटपुर या आहड़। देखो उदयपुर के पूर्व में आहड़ यानी बेड़च नदी के किनारे दो टीले दिखाई देते हैं, यानी दो टिब्बे दिखाई दिए, जिसे स्थानीय लोग क्या कहते थे, उसे धूलकोट कहते थे, यानी धूल का कोट कहते थे। यह बस्ती पहले ताम्रवर्ती यानी तांबावती के नाम से जानी जाती थी। ऐसा प्रतीत होता है कि तांबे के औजारों के निर्माण के अंदर नाम होने से इसका नाम पड़ा था। दसवीं या ग्यारहवीं शताब्दी में इसे आघाटपुर के नाम से जाना जाने लगा। यहाँ से प्राप्त जो मकान की दीवारें पत्थरों एवं मिट्टी से बनी हुई थी, जिसकी छत जो है वो किसी बांस और केलू से बनी होती थी। इसकी छत कैसे बनी होती थी? बांस और केलू से बनी होती थी। बड़े कमरों के बीच में बांस की बांस की पर्दी पर मिट्टी चढ़ाकर उसे छोटे छोटे कमरों में यानी ओवरों में विभाजित किया हुआ था। यानी बड़ा कमरा होता था, उसमें बीच में बांस की पर्दी पर मिट्टी चढ़ाकर यानी उसमें एक बड़े कमरे को छोटे छोटे कमरों में बांट दिया। मकान में चार से छह चूल्हे सॉरी चूल्हे मिले हैं जो संयुक्त परिवार या सामूहिक भोजन विधि के साक्ष्य हैं, यानी लोग साथ में खाना खाते थे, बड़ा परिवार होता था। यहाँ उच्च कोटि के चावल भी उत्पादित होते थे। आहड़ में भट्टीनुमा चूल्हा मिले, इसे माना जाता है कि यहाँ तांबा पिघलाया जाता था। आहड़वासी बर्तन कलाई बनाने में कसते यहाँ से मिले हैं लाल भूरे मृद भांड हाथ। ये देखो यहाँ पर ये मृण मूर्ति दिखा रखी है, आहड़ संग्रहालय में है ये। इसके अलावा तांबे का पात्र है, तांबे की कुल्हाड़ी, तांबे का टुकड़ा और तांबे की छुरी है। इसमें आपके अलंकरण दृष्टि से उत्कृष्ट थे। इसके अलावा धूलकोट के उन्नीस सौ इक्यावन बावन में जो उत्खनन में तस्तरियाँ, दीपक मिली है, धूपदानियाँ मिली है, कटोरियाँ, मटके, कलश, चूड़ियाँ, खिलौने, छब्बीस किस्म की मणियाँ, छह तांबे की मुद्राएं और तीन मोहरें प्राप्त हुई है। ऐसा प्रतीत होता है कि प्राकृतिक प्रकोप से विध्वंसी इस सभ्यता के लोग उत्तर पूर्व और दक्षिण पूर्व की ओर बढ़े तथा गिलुंड और भगवानपुरा जैसे जो स्थान थे वहां चले गए। ठीक है, उसके बाद अगली सभ्यता है बालाथल। उदयपुर जिले के वल्लभ नगर तहसील के बालाथल में मिली सभ्यता ताम्र पाषाणकालीन यानी आहड़ संस्कृति से संबंधित है। यहाँ क्या मिले हैं? यहाँ ग्यारह कमरों का एक बड़े भवन और दुर्ग जैसे चिन्ह भी प्राप्त हुए हैं। बालाथल में तांबे के चाकू, कुल्हाड़ी, छैनी, बाण जैसे उपकरण, कर्णफूल, गले की हार की लटकन आदि आभूषण मिले हैं। यहाँ के निवासियों में मिश्रित अर्थव्यवस्था प्रचलित थी, यानी मिश्रित अर्थव्यवस्था पाई जाती है।
इसके अलावा कृषि, पशुपालन, शिकार तीनों जो है जीविका के साधन थे। बालाथल में लोहा काल के अवशेष भी मिले, यहाँ से लोहा गलाने की भट्टियाँ मिली हैं, चिन्ह मिले हैं। बैराठ के अतिरिक्त बालास्थल ही ऐसा स्थल है जहाँ बुना हुआ वस्त्र प्राप्त है। ये ध्यान रखना है कि बैराठ के अलावा बालाथल एकमात्र ऐसा स्थल है जहाँ बुना हुआ वस्त्र प्राप्त होता है। तो ये है बालाथल। उसके बाद चलते हैं गणेश्वर। देखो गणेश्वर कहाँ है? सीकर जिले के नीमका थाना तहसील में एक विशिष्ट संस्कृति के अवशेष यहाँ से मिले हैं। इसे ताम्र संचयी संस्कृति भी कहा जाता है। यानी आपसे पूछा जाए कि ताम्रवर्त ताम्रवर्ती संस्कृति है वो तो है आपके कौन सी? आहड़। लेकिन ताम्र संचयी पूछ ले तो वो है गणेश्वर। यह संस्कृति पूर्वी राजस्थान और गंगा घाटी के क्षेत्र में फलित हुई है। गणेश्वर में ताम्र उपकरण बहुतायत मिले हैं। खेतरी ताम्र भंडार इसके निकटता। ताम्र उपकरणों में जैसे बाण है, छेनिया, मछली पकड़ने कांटे, उस्तरे फलक, अंगूठी आदि मुख्य है। ऐसा प्रतीत होता है कि यहाँ से दोहरी दोहरी पेचदार सिर वाली ताम्र पिन्ने भी पश्चिमी और मध्य एशिया में निर्यात किया जाता था। गणेश्वर में मिट्टी के दो प्रकार के बर्तन मिले, एक तो हड़प्पा पूर्व संस्कृति हल्के लाल रंग के बर्तन मिले और दूसरे लाल चिकनी मिट्टी विशेष चित्रकारी बर्तन मजबूत बर्तन। इन बर्तनों में मर्तबान, कलश, आपके प्याले, तसले, ढक्कन, हांडी प्रमुख है। आहड़ और गणेश्वर सभ्यताएं ताम्र पाषाण काल की थी, किंतु इनके ऊपरी स्तर पर लोहा युग के अवशेष भी मिलते हैं। लोहाकालीन इतिहास जानने के लिए जैसे बैराठ है, सांबर है, बागोर, रेंड आदि सभ्यताओं के विवरण उल्लेखनीय है। इसके बाद आता है ये बैराठ। ये अशोक का जो बैराठ से प्राप्त शिलालेख है वो दिखा रखा है। देखो जयपुर जिले में बैराठ कस्बे में, जयपुर जिले का जो बैराठ कस्बा है वो हर युग में सभ्यता संस्कृति का प्रमुख केंद्र रहा है। इसकी बीजक की पहाड़ी और भूम भीम डूंगरी वो पुरातत्व से बहुत महत्वपूर्ण है। महाभारत में भी इसका उल्लेख मिलता है कि मत्स्य जनपद की राजधानी विराटनगर के रूप में यहाँ पांडवों ने अपना अज्ञातवास अंतिम दिन व्यतीत कर थे। मौर्य काल में ये प्रमुख केंद्र था। यहाँ अशोक के दो स्तंभ लेख, यानी एक तो भावरू, एक बैराट, दो शिलालेख। इसके अलावा बौद्ध मठ, जो बौद्ध मठ है उसके अवशेष प्राप्त हुए हैं। एक कमरे से छत्तीस चांदी की मुद्राएं, आठ पंचमार्क की और अट्ठाईस भारतीय यूनानी शासकों की मिली है। खुदाई में स्वास्तिक और त्रिरत्न चक्र के चिन्ह अलंकृत घड़े, दीपक, नाश्ता व पक्षी, पत्थर की संदूकें, लोहे के किले, हाथों से बने हुए वस्त्र भी मिले हैं। उपयुक्त जो स्थान है इनके अलावा राजस्थान में जो भीलवाड़ा जिला है यहाँ से बागौर, ओजियाना, भागौर सॉरी बागौर और ओजियाना भीलवाड़ा में, जबकि जयपुर में सांबर, जोधपुरा, जोधपुरा सभ्यता याद रखना, जोधपुरा सभ्यता जयपुर में है, जोधपुर में मत कर देना। टोंक जिले में नगर रेंड, चित्तौड़ में नगरी, भरतपुर में नोह है, जालोर में भीनमाल, राजसमंद में पच्छमाता, गिलूंड आदि पाषाण स्थल, ताम्र पाषाण स्थल और ताम्र लोहे काली संस्कृति को प्रकट करते हैं। तो ये आपका पाठ हो गया कंप्लीट। कल तीसरे और चौथे पार्ट के प्रश्न साथ में देख लेंगे। तो यह था आज का वीडियो। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और कमेंट करना। चैनल पर पहली बार आए या अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करका तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी दबाकर। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।